मैं एक बात बताना चाहता हूँ पाकिस्तान की लीडरशिप को कि एक तरफ हम भी इसी तरह सर्वाइवल के चक्कर में हैं।
और पाकिस्तान भाई बिना खजूर के कोई काम नहीं करता।
भारत जो है वो कभी अपने कपड़ों को आग नहीं लगाने देता किसी को। आप तो खुद कपड़े कपड़ों को आग लगा के बैठ जाते
इस चीज़ को समझना है कि पाकिस्तान की जो जो पोजीशन है that is under वो एक कंप्रोमाइज पोजीशन हो चुकी हुई।
पाकिस्तान को ऐसे कई अरब डॉलर पहले मिल चुके हैं और जाहिर सी बात है अमेरिकन गवर्नमेंट चेक काट के नहीं दे देगी।
भारत के साथ ट्रेड बंद कर दिया है और आप बिल्कुल एक ऐसी जगह पे खड़े हैं जो कि मेरा कोई डजंट मैटर, इंडिया को तो कोई फर्क नहीं पड़ता।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि पाकिस्तान की मीडिया को अब ये देखकर बहुत बड़ा अफसोस हो रहा है कि उन्होंने भारत के साथ जो अपने रिश्ते ख़राब किए हैं ना, उसकी वजह से उन्हें बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है। वो यहाँ पर श्रीलंका का एग्जाम्पल दे रहे हैं कि श्रीलंका डिफ़ॉल्ट हुआ, उसके बाद भारत ने साढ़े तीन बिलियन डॉलर की जो मदद की, अब श्रीलंका भी रिकवर कर रहा है। अगर ऐसे ही रिश्ते पाकिस्तान के भारत के साथ होते तो आज पाकिस्तान की मदद भी भारत करता। तो काफ़ी मज़ेदार वीडियो होगी, पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
दोस्तों, क्या भारत की जो नेबरहुड फर्स्ट पॉलिसी है वो काम करना शुरू हो गई है? सिर्फ एक दौरा किया है डॉक्टर जयशंकर ने श्रीलंका का, और श्रीलंका की जो लीडरशिप है उनकी स्टेटमेंट्स आनी शुरू हो गई। श्रीलंका के जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट रानिल, उन्होंने कहा है, बल्कि एक्नॉलेज किया है, बल्कि एतराफ़ किया है कि अगर इंडिया हमारी मदद ना करता और हमें 3.5 बिलियन डॉलर का लोन ना देता, जो कि लोन सारे का सारा वो कहते हैं श्रीलंका पे करेगा, तो हम इस डिफ़ॉल्ट से बाहर नहीं निकल सकते। मैं एक बात बताना चाहता हूँ पाकिस्तान की लीडरशिप को कि एक तरफ हम भी इसी तरह सर्वाइवल के चक्कर में हैं और हम सऊदी अरब, यूएई और अमेरिका और आईएमएफ के दरवाजे खटखटा रहे हैं और चाइना को कह रहे हैं, श्रीलंका जो है वो भारत से पैसे मांगे और भारत वही किरदार अदा कर रहा है जो सऊदी अरब और यूएई हमारे लिए कर रहा है। यानी कि श्रीलंका के लिए भारत जो है वही यूएई और सऊदी अरब है। ये है डिफरेंस। अब पाकिस्तान माजी में तो कहता रहा जी वो हमने तमिल्स के जनाब जंग में बड़ा मदद की, सपोर्ट की श्रीलंकन्स को, वो एक माजी की कहानी बन चुकी हुई है। इस फ्रेश मेमोरी में, इन फ्रेश चैलेंजेस में Pakistan is not standing anywhere. So हमारा जो थोड़ा बहुत diplomatic and political capital Sri Lanka में था वो भी ख़त्म हो गया। आपको पता है श्रीलंका इटसेल्फ एक बहुत बड़ी टूरिस्ट हब है। मालदीव, श्रीलंका, इंडिया तीनों countries are emerging as a tourist hub, even के नेपाल भी सिवाय पाकिस्तान के।
और हमारा क्योंकि हमारी हर तरफ सिक्योरिटी है, हमारी हुकूमत ने कल अनाउंस किया है कि एक नया मिलिट्री ऑपरेशन जो है वो इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं। और इस वक्त ऑपोजिशन जो है वो कह रही है फ़ौज को और हुकूमत को ये कह रही है कि पार्लियामेंट में फैसले करो, तुमने कैबिनेट में या तुमने कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी में कैसे फैसले कर लिए? जब पार्लियामेंट मौजूद है तो पार्लियामेंट में क्यों ना पूछा जाए, पार्लियामेंट से क्यों ना डिस्कस किया जाए और पार्लियामेंट को क्यों ना ऑन बोर्ड लिया जाए? ये बातें तो इंपॉर्टेंट है, ये बातें हमें समझ भी आती हैं कि ये अगर अगर पार्लियामेंट मौजूद है और बहुत सारे इस वक्त ऐसे एवेन्यूज हैं जिनको इस, तो क्यों ना करें, करना चाहिए। हम इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं, श्रीलंका, मालदीव, इंडिया सारे के सारे टूरिज्म की बातें कर रहे हैं, मतलब वो हमसे पचास साल आगे हैं, वो अमन अचीव कर चुके हुए हैं। हमने तो आज़ादी के बाद अपने साथ खेलते रहे ना, हमने तो तालिबान बनाए, तालिबान तोड़े, अपने साथ मजाक करते रहे। और मज़े की बात यह है कि आज पाकिस्तान के अंदर कोई शख्स ऐसा नहीं है, कोई ग्रुप ऐसा नहीं है, कोई पॉलिटिकल पार्टी ऐसी नहीं है तो ये कह सकती हो कि हाँ जी, हाँ हाँ जी, हम हमने हमारा लाया अमल क्या है मुस्तकबिल का। किसी के पास कोई प्लान नहीं है। टूरिस्ट हमारे अपने हम हम जला देते हैं, हमारा तो आदत है कि हम बंदे सीधा सीधा साड़ते हैं, हम कोई थप्पड़ थप्पड़ नहीं मारते, हम किसी कानून पे यकीन नहीं रखते। हमारा काम है बंदा सामने आए, बंदे ਨੂੰ ਫੜੋ, ਅੱਗ ਲਾਓ, बंदा मुका दो, अदालतें सुबह उठेगी तो अदालत अदालतों के पास हम चीज़ें जाने नहीं देते। पुलिस को कहते हैं कि भाई आप अपनी इंक्वायरी कर लेना, जो बाद में होगा देखा जाएगा, क्योंकि हमें चाहिए जन्नत इमीडिएटली। दुनिया तो दुनिया में जन्नत ढूंढ रही है फिलहाल। वो कह रहे हैं कि पहले मालदीव्स घूमते हैं, पहले श्रीलंका घूमते हैं, पहले लक्षद्वीप घूमते हैं, पहले और गोवा जाएंगे, जो अल्लाह ने जो नेचर बनाई है उसको एक्सप्लोर करेंगे, के टू जो है ना नेपाल में जाके देखेंगे चीज़ें, या यूरोप, अमेरिका या थाईलैंड या कहीं पे और जो अच्छे टूरिस्ट स्पॉट्स हैं बाली में जाएंगे। हम कहते हैं नहीं, हमें यही जन्नत चाहिए, यही टूरिज्म करो, यही सारा कुछ करो, टूरिस्ट को पकड़ो, उसके ऊपर जो है ना वो किसी किस्म का खाता डालो और सीधा अंदर भेजो, जो है ना उनको अल्लाह के पास भेजो डायरेक्ट। और उसके बाद फिर हमें अगर सजाए मौत होगी तो हम भी अल्लाह के पास जाएंगे और हमारे पास जन्नत ऑटोमेटिक। सो हमारा तो ये मजाज है, हम तो इस मजाज के लोग हैं, ठीक है। श्रीलंकन प्रेसिडेंट कभी टेस्ला के मालिक को मिल रहे होते हैं, हम तो नहीं टेस्ला के मालिक को मिल सकते ना। मैं किसी पाकिस्तानी को आज तक टेस्ला के मालिक के दफ्तर के बाहर भी नहीं देखा। पता नहीं इनको यहाँ तो टेस्ला के दफ्तर का नहीं पता किधर है, या टेस्ला वालों की ईमेल इनके पास नहीं है, या टेस्ला वालों का व्हाट्सएप नंबर इनके पास नहीं है कि पूरी दुनिया जो है वो टेस्ला को कह रही है कि आओ इन्वेस्टमेंट करें, हमने कभी उनसे बात भी नहीं की। ये श्रीलंकन प्रेसिडेंट टेस्ला के मालिक को इंडोनेशिया में रिसेंटली मिले, ठीक है। हमारे तो मतलब the world took Sri Lanka serious for one thing, what कि दे टुक डिफॉल्ट सीरियस। उन्होंने अपना जो जो डिफॉल्ट था उसको सीरियस लिया और सीरियस लेकर उन्होंने काम करना शुरू कर दिया।
अब हम क्या हम क्या कर रहे हैं? हम फ़ारिग हैं और हम फ़ारिग ही रहना चाहते हैं बेसिकली। फ्रैंकली स्पीकिंग अगर देखा जाए ना, हम फ़ारिग ही रहना चाहते हैं, हम नहीं काम करना चाहते। हम चाहते हैं कि ठीक है, कोई ऐसी बात नहीं है, दुनिया में और मुल्क भी तो काम कर रहे हैं ना, अगर हम भी काम करने लग गए तो क्या होगा? आपको पता है श्रीलंकन प्रेसिडेंट ने कल जो स्टेटमेंट दी, उसने कहा कि जो हमने इंडिया से लोन ली है वो हमने पे करना है, ऑल टू बी रीपेड। किसी पाकिस्तानी लीडर ने ये नहीं कहा। हर लीडर जाके दूसरे मुल्क में कहता ਸਾਡਾ लोन माफ़ कर दो। अब दुनिया ने लोन देने बंद कर दी है, फिर उन्होंने कहा लोन माफ़ भी नहीं किया जा सकता, लोन माफ़ भी नहीं किया जा सकता। ठीक है जी। उन्होंने कहा यार इन्होंने की इन्होंने तमाशा बनाया है, रोज़ ਮੰਗਣ आ जाते हैं। तो ऊपर से फिर कहते हैं वो पिछली हुकूमत कहती है कि वो उन्होंने ले लिया था, वो इधर लग गया, तो अब हमारी थोड़ी पोजीशन टाइट हो गई है, तो प्लीज़ आप इस दफ़ा दे देना, तो फिर अगली दफ़ा हम आपके साथ, अगली दफ़ा कोई और आ जाता है।
तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने पाकिस्तान का जो पत्रकार है डॉक्टर कमर चीमा, उनकी ये वीडियो थी और आपने यहाँ पर सुनी है, वो पाकिस्तान की जो सिचुएशन है उसको लेकर श्रीलंका भारत को लेकर यहाँ पर डिस्कशन करते हुए दिखाई दी है। जो खबर थी मेन खबर वो यही है कि श्रीलंका रिकवर कर रहा है और अभी भारत के जो फॉरेन मिनिस्टर है एस जयशंकर साहब, वो श्रीलंका विजिट करके आए और वहाँ पर कई सारे ऐसे प्रोजेक्ट हैं जिनको इंडिया जो है ना वो फाइनेंस कर रहा है। और श्रीलंका के प्रेसिडेंट ने ये कहा है कि भारत ने जो मदद की है इसको हम मेहनत करेंगे, श्रीलंका एक बार फिर खड़ा होगा और उसके बाद जो साढ़े तीन बिलियन डॉलर की जो भारत की मदद है उसको हम फिर से भारत को लौटाएंगे। जबकि पाकिस्तान का सिस्टम बिल्कुल उल्टा है। और इस वीडियो के अंदर भी बात की गई है कि पाकिस्तान ने कभी भी अपने पैरों पर खड़ा होने की कोशिश भी नहीं की, कभी ये चाहते भी नहीं हैं कि किसी का लोन हम वापस लौटाएं। ये जहाँ पर भी जाते हैं उनसे यही कहते हैं कि हमारा जो लोन है माफ़ कर दो या उसको थोड़ा आगे बढ़ा दो, हमको और टाइम दो, लेकिन ये करना कुछ भी नहीं चाहते हैं क्योंकि पाकिस्तान के कई सारे इश्यू हैं। एक इशू हो तो हम बात भी करें, कई सारे पाकिस्तान के ऐसे इश्यू हैं जिनके ऊपर पाकिस्तान को काम करने की आवश्यकता है, तभी पाकिस्तान के अंदर इन्वेस्टमेंट भी आएगा, माहौल भी ठीक होगा, पाकिस्तान भी आगे बढ़ेगा। तो बाकी आपने पूरी वीडियो देखी है, अगर आपको कुछ कहना है तो कमेंट करके ज़रूर बताना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।